जो सेब उगाने का काम है वो मूलतः तीन राज्यों में होता है, जिनके ऊपर चाबुक चला रहे हैं MODI जी, क्योंकि AMERICA को खुश रखना है, जो बाइडेन से गलबैया करनी है, विश्वगुरु बनना है। लेकिन सरकार को कोई चिंता नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता MODI जी को कि हिमाचल जूझ रहा है दैवीय आपदा से, तो उनके ऊपर ये चाबुक न चलाया जाए, उनके सेब के बागानों पर ये प्रहार न किया जाए, वॉशिंगटन एप्पल पर इंपोर्ट ड्यूटी ना घटाई जाए। मेजबान हो तो नरेंद्र MODI जी जैसा। AMERICA के राष्ट्रपति हिंदुस्तान आते हैं, अपने वॉशिंगटन एप्पल पर इंपोर्ट ड्यूटी 15 प्रतिशत, मात्र 15 प्रतिशत आ जाती है, घट जाती है, और अपने किसानों के लिए वो बड़ा तोहफा लेके वापस चले जाते हैं। हमारे किसानों पर MODI जी चाबुक चलाएँगे और AMERICA के किसानों को बड़ा तोहफा देंगे। ये काम MODI जी ही कर सकते हैं, वही है तो मुमकिन है। पहले उन्होंने ADANI के हाथों में सेब के बागान दे दिए हिमाचल के, और एक ये भी सच है कि ADANI ने अट्ठासी रुपए प्रति किलो से शुरुआत करी थी, वो घटकर बहत्तर रुपए प्रति किलो हो गई, और लोग सड़कों पे उतर आए, प्रदर्शन करने लगे, धरना करने लगे। तो MODI जी ने कहा मेरे मित्र के खिलाफ अगर आवाज उठाई तो तुम्हें मैं सबक सिखाऊँगा। गुजरात का मुख्यमंत्री और देश का प्रधानमंत्री, इतना विरोधाभास है उनकी बातों में। किसी भी मुद्दे को उठाकर देख लीजिए, वो क्या कहते थे और वो क्या कर रहे हैं, मानो दो बिल्कुल अलग-अलग लोग हों। तो जो कमिटमेंट उन्होंने ADANI से करी थी उसको पूरा करने के लिए, जो कमिटमेंट उन्होंने AMERICA से करी थी उसको पूरा करने के लिए अपने किसानों पर हल्ला बोल दिया है, अपने किसानों पर प्रहार कर दिया, अपने किसानों पर चाबुक चलाने का काम कर दिया है। आपने बड़ा तोहफा AMERICA के किसानों को दे दिया, अरे कभी अपने किसानों के बारे में भी सोचते। अपने किसानों को बड़े-बड़े पर्दों के पीछे छुपा दिया जाता कि गरीब है कहीं नजर ना आ जाए। एक जरूरी मुद्दा आपके सामने लेकर आए हैं। एक पिक्चर का डायलॉग है, एक बार मैंने कमिटमेंट कर दी तो मैं खुद की भी नहीं सुनता। ये डायलॉग MODI जी बोलते हैं और चरितार्थ भी करते हैं। एक बार उन्होंने कमिटमेंट कर दी तो वो खुद की भी नहीं सुनते हैं। लेकिन कमिटमेंट देश के मजदूरों से, देश के किसानों से, महिलाओं से, युवाओं से, बेरोजगारों से, गरीबों से नहीं, कमिटमेंट ADANI और AMERICA से। जब MODI जी देश के प्रधानमंत्री नहीं थे तो MODI जी कहते थे हिमाचल उनका दूसरा घर है और सेब पर वॉशिंगटन एप्पल जो AMERICA से हम इंपोर्ट करते हैं, आयात करते हैं, सेब पर वो 100% इंपोर्ट ड्यूटी लगा देंगे। तब वो प्रधानमंत्री नहीं थे।
ऐसी बातें कहते थे। लेकिन प्रधानमंत्री बनने के बाद रिपोर्ट्स के अनुसार जी ट्वेंटी के वक्त पर हमारी सरकार ने यह निर्णय लिया है, केंद्र सरकार ने, कि वॉशिंगटन एप्पल पर जो सेब हम AMERICA से इंपोर्ट करेंगे, आयात करेंगे, उस पर सिर्फ और सिर्फ 15 प्रतिशत इंपोर्ट ड्यूटी लगेगी। इंपोर्ट ड्यूटी 70 प्रतिशत से काटकर 15 प्रतिशत पे ले जाया जाएगा। यह कमिटमेंट MODI जी ने AMERICA को करी। यह कमिटमेंट करते वक्त MODI जी एक बात भूल गए। जब जून में जा रहे थे AMERICA तो 70 प्रतिशत से घटाकर 50 प्रतिशत करने की बात कही थी, तभी स्टेट डिनर भी मिला था, एक डिफेंस डील भी करी थी, माइक्रॉन को भी बुलाया था। और अब जब AMERICA यहाँ आया तो उनको तोहफा दिया। मेजबान हो तो नरेंद्र MODI जी जैसा। AMERICA के राष्ट्रपति हिंदुस्तान आते हैं, अपने वॉशिंगटन एप्पल पर इंपोर्ट ड्यूटी 15 प्रतिशत, मात्र 15 प्रतिशत आ जाती है, घट जाती है, और अपने किसानों के लिए वो बड़ा तोहफा लेके वापस चले जाते हैं। हमारे किसानों पर MODI जी चाबुक चलाएँगे और AMERICA के किसानों को बड़ा तोहफा देंगे। यह काम MODI जी ही कर सकते हैं, वही है तो मुमकिन है। और असलियत यह भी है कि AMERICA में सेब उगाने वाले बड़े कॉरपोरेशंस होते हैं, उनको सरकार बड़ी सब्सिडी देती है, उसको बीज पे सब्सिडी मिलती है, खाद पे मिलती है, कीटनाशक पे मिलती है। और हमारे यहाँ जो सेब उगाने का काम है वो मूलतः तीन राज्यों में होता है, जिनके ऊपर चाबुक चला रहे हैं MODI जी, क्योंकि AMERICA को खुश रखना है, जो बाइडेन से गलबैया करनी है, विश्वगुरु बनना है। अपने किसानों पर जम्मू कश्मीर, हिमाचल और थोड़ा बहुत उत्तराखंड में करीब 60 प्रतिशत सेब सारा जम्मू कश्मीर में होता है, करीब 25 से 30 प्रतिशत होता है हिमाचल में और थोड़ा बहुत उत्तराखंड में। आप ये सोचिए कि हिमाचल जो एक दैवीय आपदा से जूझ रहा है, जहाँ पर दस हजार करोड़ का अनुमानित नुकसान अभी तक हो चुका है, जहाँ पर सरकार और लोगों को जरूरत है सहायता की, जरूरत है सहृदयता की, वहाँ पर पाँच लाख से ज्यादा वो लोग जो सेब उगाते हैं उनके साथ नाइंसाफी करने का काम MODI जी ने किया है। हिमाचल की जीडीपी का करीब 14 प्रतिशत हिस्सा सेब के सेब से आता है, सेब के बागानों से, सेब उगाने वालों से। और एक यह भी बात सच है कि हिमाचल में करीब तीन करोड़ साठ लाख डब्बे सेब के हर साल पैक होते थे। वो इस आपदा की वजह से, बारिश की वजह से, बेमौसम जितनी आपदा ये हो रही है, जितनी त्रासदी हो रही है, वो ऑलरेडी घटकर करीब करीब एक करोड़ नब्बे लाख पर आ गया, आधा आधे से थोड़ा सा ज्यादा हो गया। लेकिन सरकार को कोई चिंता नहीं है, कोई फर्क नहीं पड़ता MODI जी को कि हिमाचल जूझ रहा है दैवीय आपदा से, तो उनके ऊपर ये चाबुक ना चलाया जाए, उनके सेब के बागानों पर यह प्रहार ना किया जाए, वॉशिंगटन एप्पल पर इंपोर्ट ड्यूटी ना घटाई जाए। यही हाल कश्मीर का है। 2019 से लॉकडाउन, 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 कश्मीर की इकोनॉमी पूरी तरह से तबाह थी। थोड़ी बहुत संभलनी शुरू हुई तो वॉशिंगटन एप्पल पर इंपोर्ट ड्यूटी घटा दी गई। कश्मीर के सेब के जो बागान वाले हैं, कश्मीर के सेब के जो किसान हैं, जो उगाते हैं सेब, उन पर चाबुक चल रहा है। इंपोर्ट ड्यूटी बादाम पर घटाई गई, अखरोट पर घटाई गई, ये भी दोनों चीजें जम्मू कश्मीर में पैदा होती हैं। तो किस बात का बदला MODI जी ले रहे हैं? ऐसा वो क्यों कर रहे हैं? क्या वो नहीं जानते कि हिमाचल में दैवीय आपदा है, वहां पर समर्थन चाहिए, वहां पर सहायता चाहिए? उसको तो नेशनल डिजास्टर घोषित करके सरकार को अभी तक सहायता दे देनी चाहिए थी। क्यों ऐसा कर रहे हैं MODI जी? पहले उन्होंने ADANI के हाथों में सेब के बागान दे दिए हिमाचल के, और एक यह भी सच है कि ADANI ने अट्ठासी रुपए प्रति किलो से शुरुआत करी थी, वो घटकर बहत्तर रुपए प्रति किलो हो गई और लोग सड़कों पे उतर आए, प्रदर्शन करने लगे, धरना करने लगे। तो MODI जी ने कहा, मेरे मित्र के खिलाफ अगर आवाज उठाई तो तुम्हें मैं सबक सिखाऊंगा। तो जो कमिटमेंट उन्होंने ADANI से करी थी उसको पूरा करने के लिए, जो कमिटमेंट उन्होंने AMERICA से करी थी उसको पूरा करने के लिए अपने किसानों पर हल्ला बोल दिया है, अपने किसानों पर प्रहार कर दिया, अपने किसानों पर चाबुक चलाने का काम कर दिया है। मुझे इसके अलावा और कोई कारण नजर नहीं आता कि क्यों हम वॉशिंगटन एप्पल पर इंपोर्ट ड्यूटी घटाकर महज पंद्रह प्रतिशत कर देंगे, जिसको सौ प्रतिशत करने की बात MODI जी करते थे। गुजरात का मुख्यमंत्री और देश का प्रधानमंत्री, इतना विरोधाभास है उनकी बातों में। किसी भी मुद्दे को उठाकर देख लीजिए, वो क्या कहते थे और वो क्या कर रहे हैं, मानो दो बिल्कुल अलग-अलग लोग हों। और यही काम सेब के बागानों के साथ भी हुआ है। तो इस मंच से हमारी डिमांड है कि चाहे वो जम्मू कश्मीर हो, चाहे वो हिमाचल हो, हिमाचल की दैवीय आपदा, जम्मू कश्मीर के जो लॉकडाउन के बाद, जो क्लैम्प डाउन के बाद थोड़ी बहुत चीजें सुधरनी शुरू हुई थी, ये काम मत कीजिए। ये किसान विरोधी है, ये सेब के बागानों के विरोध में है, ये उन लोगों के विरोध में है जो बड़ी मुश्किल से अपनी गुजर बसर कर रहे हैं, ये उन लोगों के विरोध में है जिनका प्रोडक्शन ऑलरेडी बुरी तरह से गिर चुका है। तो सरकार को इस पर पुनर्विचार करना चाहिए, रीथिंक करना चाहिए और अपनी इंपोर्ट रेजीम को बनाना ऐसा चाहिए कि देश के किसानों को फ़ायदा हो। आपने बड़ा तोहफा AMERICA के किसानों को दे दिया। अरे कभी अपने किसानों के बारे में भी सोचते। अपने किसानों को बड़े बड़े पर्दों के पीछे छुपा दिया जाता है कि गरीब है, कहीं नज़र ना आ जाए। तो अपने किसानों के बारे में सोचिए, इस मुद्दे पर, इस विषय पर पुनर्विचार करिए और सुनिश्चित करिए कि आपकी कोई भी नीति पहले अपने लोगों का भला करे, बाकियों का भला बाद में कीजिएगा। I will very briefly और मैं मैं इस, इस बात को इसलिए थोड़ा पुरजोर तरीके से कह रही हूँ क्योंकि MODI जी की जो बातें हैं प्रधानमंत्री बनने के बाद वो भी विरोधाभास में वोकल फॉर लोकल और लोकल का ही गला घोट रहे हैं। ये लोकल सेब के किसानों का गला घोटने का काम कर रहे हैं MODI जी। पाँच लाख से ज़्यादा लोग हिमाचल में सेब उगाने का काम करते हैं और उससे ज़्यादा लोग उससे संबंधित है उस उस सेब के कारोबार से। तो वोकल फॉर लोकल का भी गला घोट रहे हैं, किसानों का भी घोट रहे हैं, तोहफा भी अमरीकी किसानों को दे रहे हैं, अपनों पर चाबुक चला रहे हैं। ऐसा आप क्यों कर रहे हैं, ये MODI जी ही बता सकते हैं, लेकिन इस पर तुरंत पुनर्विचार करने की ज़रूरत है, क्योंकि जिन दो जगहों पर इस देश में सेब उगाया जाता है, वो बहुत गंभीर परिस्थितियों से जूझ रही हैं।